हेलो एवरिवन, होरर लव हिंदी में आपका स्वागत हैं और आज में एक्स्प्लेन करने वाला हूँ 2017 में आई एक आस्ट्रेलियन साइकोलोजिकल थिलर फिल्म जिसका नाम है बर्लिन सिंड्रोम तो शुरुवात में हम देखते हैं कि क्लेर नाम की एक लेडी जर्मनी के बर्लिन शेहर में घूमने आई हुई थी और फिर वो अपने होस्टल में जाती है जहाँ पर वो रुकी हुई थी और वो अपने कुछ दोस्तों के साथ होस्टल के चट पर पार्टी करने जाते हैं जो और वहाँ से कुछ शौपिंग और कुछ कपड़े भी खरीती है फिर हम देखते हैं कि Claire खिड़के से बाहर एक सुनरत सा कपड़ा जाट रही एक उरत का फोटो भी ले लेती है जिसके बाद में वो आगे जाकर एक बुक्शॉप में जाती है जहां पर भी वो कही सारे फोटो लेती है क्योंकि Claire का बुक्स में काफी ज़दा इंटरेस्ट था वहाँ से निकल कर हम देखते हैं कि Claire को एक आदमी फॉलो कर रहा है और वो उसे एक ट्राफिक सिगनल पर मिल जाती है जहां पर वो आदमी जान बूच कर अपना सामन गिरा देता है और Claire उसकी उस सामन को उठाने में मदद करती है जिससे कि दोनों में बात्ची शुरू हो जाती है इस आदमी का नाम एंडी था और वो Claire से उसके ट्रेवल के बार में पूछता है और वो Claire को स्ट्रॉबरियस ओफर करता है जिसके बार में दोनों में छोटी सी फ्रेंडशिप होती है और एंडी Claire को अपने साथ में स्ट्रॉबरिय के गार्डन ले जाता है दोनों आपस में बाते करते हैं और दोनों में अच्छी कासी दोस्ती हो गई थी दोनों साथ में के जगे भी गुमते हैं और फिर तभी Claire को अपनी मा का कॉल आता है जिसके बार में एंडी उसे उसके अपार्टमेंट छोड़ देता है छोड़ते वक्त दोनों लगबग एक दूसरे से किस करने ही वाले थे कि तभी Claire एंडी को ट्रिंक आफर करती है लेकिन वो मना करके वह से चला जाता है अगले दिन Claire फिर से घुमने निकलती है और उसी बुक्शॉप में जाती है जहां पर उसे फिर से एंडी मिलता है दोनों फिर से साथ में घुमते है और काफी दिर साथ वक्त बिताने के बाद में एंडी उसे एक पुरानी बिल्डिंग में ले जाता है और ये अपार्टमेंट एक पुरानी से बिल्डिंग में था और ये बहुती दूर दरास के लाके में था उस अपार्टमेंट में एंडी और क्लेर तोनों रात बिताते हैं और वहाँ पर क्लेर उसे कहती है कि वो अपनी अगली डेस्टिनेशन पर जाने से बहतर उसके साथ यह पर वक्त बिताना चाहेगी फिर अगले सुबे एंडी अपने स्कूल चला जाता है जहाँ पर वो एक टीचर की जॉब करता था और वहाँ जाकर उसकी नजर एक फ्रेंक का नाम की लड़की पर पढ़ जाती है इधर क्लेर एंडी के अपाटमेंट में अखिली थी और वो रेडी होकर वहाँ से जान लगती है लेकिन वो यह देखती है कि उस अपाटमेंट का गेट लॉग्ड है उसे उस लॉग को खोलने के लिए वहाँ पर चावी नहीं मिलती और क्लेर को यह लग रहा था कि एंडी गलती से चावी रखना भूल गया है और वो यह डिसाइट करती है कि वो यहीं पर रुकेगी जहां पर वो एंडी और अपने लिए खाने के लिए कुछ बना लेती है जब एंडी अपने स्कूल से वापस आता है तो वो कहता है कि वो गलती से चावी रखना भूल गया था औ इसके बाद में हम देखते हैं कि दोनों एक दूसरे के बहुत ज़्यादा क्लोज आते हैं और दोनों में इंटर कोर्स होता है फिर अपना प्यार भरा सेशन खतम करने के बाद में दोनों कलब में जाते हैं और वो दोनों ये रात भी एंडी के अपार्टमेंट में रुकने का सोचते हैं, एंडी अकले δिन अपने काम पर जाते समय, क्लेर से कहकर जाता है कि उसने चाबिया वहीं पर रख दी है, और फिर जब क्लेर अपने लिए breakfast बना रही थी, तो उसे एंडी के यहाँ पर अपनी एक favourite book दिखाई देती है, और जब वो उसे खोलती है तो वहाँ पर उसे खुटकास होते हुए एक फोटो मिलता है जिसमें उसके कंदे पर टेटू बना हुआ था फिर क्लेर को एसास होता है कि उसकी रिंग और निकलेस गायब है जो कि उसकी मान ने दिया था कलेर पूरे अपाटमेंट में उस रिंग और निकलेस को डूंटी है लेकिन वो उसे कहीं नहीं मिलता फिर जब कलेर एंडी के रखी हुई चाबियों से दर्वाजा कोलने के कोशिश करती है तो उसे पता लगता है कि यह चाबिया उस दर्वाजे की नहीं है और वो दर्वाजा नहीं खुलता कलेर के मुबायल में भी नेटवर्क नहीं आ रहा था और इस कारण से वो किसी को भी कॉल नहीं कर पा रही थी कलेर ये देखती है कि अपार्टमेंट का इंटरनल दर्वाज़ा भी बन था और तो और महां के कोई भी खड़की खुली हुई नहीं थी उसे लग रहा था कि शायद वो किसी मुसिबत में है और वो एक चेर से खड़की को तोड़ने की कोशिच भी करती है लेकिन उस खड़की के पीछे एक और पैनल था जिससे कि वो खड़की तो टूट जाती है लेकिन आपेनल नहीं तूटता है क्लेर यहां से निकलना चाती थी लेकिन एंडी उसे कुछ flowers दे कर उसे पास्टा के लिए पूछता है लेकिन गुस्से में ख्लेर उसे एक कीक और पंच मारती है जिससे की एंडी उसे पकड़कर बेट से बांग देता है और कहता है कि उसकी चीखें यहाँ पर कोई नहीं सुन सकता क्योंकि ये बिल्डिंग पूरी तरह से खंडर है और ये शेहर से काफी सदा दूर भी है फिर अगले दिन एंडी अपने पिता से मिलता है जहाँ पर वो उन्हें क्लेर के बार में बताता है और एंडी के फादर उसे नेटली के बार में पूछते हैं लेकिन वो कहता है कि नेटली वापस किनेडा चली गई है अब एंडी वापस अपने अपाटमेंट पहुछता है जहाँ पर कलेर ने बेट पर ही टौलेट कर दी थी जिसके बाद में एंडी उसे खोल कर शावर के लिए ले जाता है जहाँ पर कलेर को बाथ टब में लंबे ब्लॉंड हेर्स दिखाई देते हैं जिससे कि उससे समझ आ जाता है यहाँ पर उससे पहले भी कोई और लड़की जरूर थी और उसके साथ एंडी ने भी यही किया होगा फिर एंडी कलेर से कहता है कि उसने अपने पिता को उसके बार में बता है और उसने कलेर की मा को भी मेसेज कर दिया है कि वो यहाँ पर ठीक है लेकिन कलेर उससे कहती है कि उसकी मा को जल्दी पता लग जाएगा कि उसकी बेटी किसी मुसीबत में है अगले दिन एंडी फिर अपने काम के लिए निकलता है लेकिन वो उसे इस बार खोल कर जाता है क्योंकि वो अपाटमेंट पूरी तरह से लॉग्ड था और क्लेर यहां से बचकर कही भी नहीं बाग सकती थी फिर हमें देखते हैं कि एंडी चाबियों को एक बॉक्स में डालकर कॉरीडर में बने हुए शेल्फ में रख कर जाता है और यहां पर क्लेर को एक काउच के नीचे से स्कूरूडराइवर मिलता है जिसे की वो अपने पास चुपा लेती है अब हम देखते हैं कि एंडी अपने स्कूल में है और वो एक टीचर पर गुसा होता है क्योंकि वो ओफिस के किचन से उसका कपले लेती है जिसे एंडी यूज किया करता था फिर एंडी जब अपने घर आता है तो देखता है कि क्लेर पसल खेल रही है और क्लेर मौका देखकर एंडी के हाथ में स्कूल ड्राइवर गुसा देती है वो उससे चाबिया लेकर वहाँ से भागती है और सीडियों से नीचे की ओर जाती है लेकिन वहाँ का में गेट भी लॉग डेता वो उसे खोलने की कोशिश करी रही थी कि तबी एंडी वहाँ पर पहुच जाता है और उसका हाथ गेट से कुचल देता है जिससे कि कलेर की एक उंगली तूट जाती है वो कलेर को वापस अपाटन में लाता है और उससे फिर से बान देता है अगले दिन एंडी फिर अपने पिता से मिलता है और जब वहाँ से वापस आता है तो कलेर पूरी सिच्वेशन को शांत करने की कोशिश करती है वो एंडी से कहती है कि वो अपनी मा को बहुत ज़्यादा मिस कर रही है लेकिन एंडी को उसकी बातों से कोई फरक नहीं पड़ता वो उससे कहता है कि यहाँ से जाने का कोई भी रास्ता नहीं है और उससे अब हमेशा उसके साथ में ही रहना होगा एंडी यहाँ पर कलेर के रोज डिस्टरबिंग फोटोज लिया करता था और जब दर तब लेता था जब कलेर बिना कपड़ों के होती है फिर अगले दिन एंडी अपनी फीमल स्टूडेंट फ्रेंका को उसकी जिम क्लास में देख रहा था जिसका मतलब यह था कि एंडी की फ्रेंका पर भी नजर थी और इधर अपार्टमेंट में कलेर अपने हैरपिन से दर्वाजा खोलने की कोशिश करती है लेकिन उसे डर लग रहा था कि एंडी को पता लग गया तो वो पता नहीं उसके साथ क्या क्या करेगा एंडी उस अपार्टमेंट की सारी धारदर चीजों को एक बॉक्स में लोग करकर रखता था ताकि कलेर को भागने के लिए कुछ भी नहीं मिले और वो लगातार उसे मेंटली और इमोशनली टॉर्चर कर रहा था फिर एक दिन एंडी कलेर को बात्रूमें नहला रहा था और तब ही उसके अपार्टमेंट के दर्वाजे पर फ्रेंका नौक करती है एंडी कलेर को धमकाता है कि वो अपने मूँ से एक शब्द भी न निकाले जिसके बार में वो दर्वाजे पर जाता है जहांपर फ्रेंका उससे फ्लर्ट कर रही थी और वो उससे कहती है कि वो यहां तक उसके पीछा करते हुए आई है और पीछे से कलेर टावल में ही खौल तक चली आती है जिसे फ्रेंका देख लेती है और एंडी फ्रेंका से कहता है कि यह उसकी गल्फेंड है और वो उसके साथ में अच्छा वेवार नहीं करता और इसलिए वो जल्दी उससे छोड़कर जाने वाली है फिर अपार्टमेंट में कलेर एंडी से उस लड़की के बार में पूछती है जो उससे पहले यहां थी लेकिन एंडी उसकी बात को बीच में ही रोक कर उसके बाल काट कर उसके फोटोस लेने लगता है फिर समय के बीतने के साथ साथ वो धीरे-धीरे क्लेर के और करीब आता है और हम देखते हैं कि अब क्रिस्मस आ गया था क्लेर अभी भी एंडी के डर में जी रही थी लेकिन एंडी उसे बस एक खिलोने के जैसे यूस कर रहा था और वो उसे उसके साथ में नॉर्मल रहने के लिए अक्सर कहा करता था चुकि क्लेर उसका साथ नहीं दिया करती थी जिससे की फ्रस्टेड होकर एंडी ये डिसाइड करता है कि क्लेर को यहीं अकेला छोड़कर अपने पिता के साथ रहेगा और यहाँ पर अपार्टमेंट में लाइट चली जाती है और अब क्लेर यहाँ पर इस खंडर से अपार्टमेंट में कई दिनों तक बिना इलेक्रिसिटी कहीं रहती है यहाँ पर एक तो इलेक्रिसिटी नहीं थी और उपर से भयानक ठंड भी थी उन नहीं क्लेर के पास में खाने के लिए कुछ भी था क्लेर को जो भी अपार्टमेंट में मिलता था वो उसे खाने लगती है और हम देखते हैं कि इधर एंडी के पिता की डेथ हो चुकी थी क्लेर को एंडी का अपार्टमेंट से मासक इसी ओर लड़की का टूटावा नाकून दिखाए देता है जिससे कि उसे समझ आ जाता है कि एंडी ने उस लड़की के साथ में चाक्या किया होगा अब क्लेर को यहाँ पर कई दिन हो चुके थे और कुछ दिनों के बाद में एंडी भी वापस आ जाता है और हो कहता है कि उसे इलेक्टिसिटी के बार में कुछ ने पता था कि यहाँ पर इलेक्टिसिटी चली गई है क्लेर एंडी को उसके पिता के मरने पर दिलासा देती है जिसके बार में दोनों क्लोस आते हैं और दोनों में एक बार फिर से इंटर कोर्स होता है हम देखते हैं कि क्लेर अब एंडी के हिसाब से रहने लगी थी वो एंडी का घर साफ करती थी वो उसकी पसंद का खाना बनाती थी और वो उसकी पसंद के कपले भी पेंती थी फिर एंडी क्लेर को एक बुक और उसके पिता का डॉक देता है क्रिस्मस गिफ्ट के रूप में अब काफी समय साथ रहने के दोरान क्लेर एंडी से पूछती है कि उसने उसी को क्यों चुना जिस पर वो उसे बताता है कि उसने उसे पहली बार खिड़की से बाहर कपला ज़ाड रही औरत का फोटो लेते वे देखा था फिर वो जान बुचकर उसे बुक्शोप में मिला क्लेर फिर से एंडी से उस लड़की के बारे में कोश्चन्स पूछती है जिससे कि एंडी परेशान हो जाता है अब यसी नहीं पर कट होता है और हम देखते हैं कि एंडी क्लेर को अपाटमेंट से बाहर एक दूर दरास के जंगल ले गया था और उसके पास में एक गुलाड़ी बिती मतलब कि वो उसे यहाँ पर मारने के लिए लाया हुआ था क्लेर एंडी को उस अपाटमेंट से लाने के लिए थैंक्यू बोल रही थी और वो पीछे से उसे मानने ही वाला था लेकिन अचानक से एक छोटा सा बच्चा चिलाता हुआ वहाँ पर आता है और उनसे उसके भाई की हिल्प करने के लिए मदद मांगता है क्योंकि उसके भाई के पेर में चोटाई हुई थी क्लेर यहां से भागने का मुखा ढूंटती है और उस बच्चे को अपनी सुचेशन बता रही थी लेकिन उस बच्चे को इंगलिज नहीं आती थी और वो क्लेर से डर जाता है एंडी एपाद नोटिस कर लेता है और वो क्लेर को कार की डिक्की में डाल कर वापस से अपाटमेंट ले आता है फिरम देखने कि क्लेर और एंडी के पिता के डॉग के बीच में अब रिलेशनशिप बहुत अच्छा हो रहा था लेकिन ये एंडी को बिल्कुल भी पसंद नहीं था वो उस डॉग को वाक पर ले जाता है लेकिन आते समय उसके साथ में वो डॉग नहीं था मतलब कि एंडी ने उस डॉग को मार दिया था और वो बहना बहना लेता है कि वो डॉग वहाँ से भाग गया क्लेर अब फिर से अकिली थी और उसका दिल तूट चुका था क्योंकि एक वही डॉग था जिसके साथ वो खुश रहती थी अब एंडी एक नियूएर पार्टी में था और क्लेर अपार्टमेंट में अकिली थी उसे एंडी का कैमरा मिलता है और एक एल्बम जिसमें उसका कई सारे फोटोस थे क्लेर को वहाँ पर दूसी लड़की के भी फोटोस मिलते हैं जिसे एंडी ने उसी की तरह यहाँ पर बंदा हुआ था फिर पार्टी में एंडी दूसरी टूरिस लड़की को अपने जहांसे में लेने के चक्कर में था और वो उसे अपनी मीठी-मीठी बातों में फसाना चाह रहा था लेकिन वो लड़की अपनी फ्रेंड के साथ वहाँ से चली जाती है और इधर अपार्टमेंट में क्लेर को एक टॉच की लाइट चमकती हूँ दिखाए देती है और फिर क्लेर उसी टूटूवी खड़की को और तोड़कर जोड़ जोड़ से चिल्लाती है ताकि टॉच वाला आदमी जो कोई भी हो उसकी मदद करने के लिए आ जाए वो आदमी अपार्टमेंट पहुचता है और वो बस क्लेर को आज़ात करने ही वाला था कि तब ही वहाँ पर एंडी फिर से पहुच जाता है और वो उस आदमी को हतोर से मार डालता है जिसके बाद में एंडी उस आदमी की मौत के लिए भी क्लेर कोई जिम्मेदार मान रहा था वो कहता है कि वो उसकी आदमी की बोड़ी को ठिकाने लगाने में मदद करें और फिर दोनों मिलकर उस बोड़ी को पास में जला देते हैं अब अगले दिन एंडी पूरे अपार्टमेंट से खून को साफ करता है और देखता है कि न्यूस पेपर में क्लेर की फोटो छपी हुई है कि वो बहुत दिनों से मिसिंग है जिसे देखे कर Andy Claire को backpack करने के लिए कहता है क्योंकि वो ये apartment छोड़कर जाने वाले थे Claire को वहाँ पर Andy की एक student की notebook की दिखाए देती है और फिर Claire जान बुच कर अपने हाथ को जला लेती है Andy Claire के हाथ पर लगाने के लिए cream लेने जाता है लेकिन इतने में Claire Franca की workbook को चुपा लेती है अब अगले दिन Andy को Franca की notebook कहीं नहीं मिलती और वो उसे पूरे apartment में डूनता है लेकिन वो उसे Claire के back से मिलती है वो समझ जाता है कि Claire ने जान बुच कर वो books को चुपाया था और वो से punishment देने के लिए apartment का पानी रोक कर वहाँ से चला जाता है ताकि Claire को यहाँ पर एक भून भी पानी ना मिले इस school में Andy Franca को उसकी notebook देता है जिसके pages के बीच में उसे Claire की disturbing photos दिखती है जिसमें उसके हाथ और पैर दोनों बंद हुए थे photos को देखकर Franca डर जाती है और class से निकल जाती है क्योंकि उसने Claire को पहले Andy का apartment में देखा था Andy भी अपने school से जल्दी निकलता है और वो अपने apartment के ओर जाता है जहांपर वो देखता है कि Franca की bike नीचे पड़ी हुई है और apartment का दर्वासा भी खुला वाता और वहाँ से Claire भाग चुकी थी Andy Claire को मारने के लिए एक हतोड़ा ढूंडता है और कदमों के निशान से Claire को ढूंडने के कोशिश भी करता है इधर हम देखते हैं कि Claire सीलियों के नीचे चुप हुई थी और Franca भी Andy से चुप रही थी और जैसे ही Andy Franca के पास पोचता है तो Claire उसे आवाज देकर अपनी तरफ बुला लेती है और उससे वापस अपार्टमेंट में ले जाती है जहाँ पर जाने के बाद में वो चाला की से Andy को ही उसके अपार्टमेंट में बंद कर देती है जिसके बाद में Claire ही महसूस करती है कि वो अब उस अपार्टमेंट और Andy दोनों से फ्री है Claire खुशी में जोरों से चिलाती है और चाबी को फेक देती है और अब Andy उस अपार्टमेंट से बाहर जाने के लिए कहराता और अब Andy Claire की जगह पर कहता Claire फिर फ्रेंका को लेकर बाहर आती है और उसे बेस्मेंट से अपना बेग मिलता है जिसमें उसका पासपोर्ट और उसकी माई की दी हुई रिंग थी मूवी के आखरी सीन में हम देखते हैं कि Andy अपने अपार्टमेंट में अपने चेर पर बेठा है और Claire अपने कार में थी और बरलिन को फिर से एंजॉय कर रहे थी और इसी के साथ में ये मूवी यह पर खतम हो जाती है